आज हम बनाते हैं बिल्कुल हेल्दी तरीके का नाश्ता। इसको आप बच्चों को टिफ़िन में, लंच कभी भी किसी को भी दे सकते हैं, आप घर में भी बना सकते हैं और मिनटों में बन जाता है। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ मैंने एक कटोरी लिया है सूजी। तो अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप मिक्सी में डाल के इसको महीन कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी सूजी। अब मैं यहाँ पर ले लूँगी साथ में इसके एक कटोरी दही। तो इसको भी सारा इसमें ऐड कर दूँगी। और ये सच मानिए बहुत जल्दी बन जाता है। इसको आप कभी भी बनाकर किसी को भी खिला सकते हैं और आपके यहाँ मेहमान भी आए तो आप मिनटों में बना देंगे और सभी को खिला देंगे और सभी पूछेंगे कैसे बनाया। तो इस तरह से आप वीडियो पूरा देखते रहिए। तो सभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है यहाँ पे। अब मैंने यहाँ लिया एक कटोरी पानी, इसको थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे। तो मैंने थोड़ा पानी इसमें ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से फेंटेंगे क्योंकि इसमें ऑलरेडी दही पड़ा हुआ है तो और पानी अगर से आप इसको अच्छे से फेंटेंगे तो ये बैटर बहुत अच्छा फ्लफी तैयार होगा और इसका नाश्ता तो इतना सॉफ्ट होगा कि खाने में भी आपको मज़ा आ जाएगा और चार पांच आप ऐसे ही खा जाएंगे। आपका मन नहीं भरेगा लेकिन पेट ज़रूर भर जाएगा। तो बस इस तरह से अगर हम यहाँ पे इसको फेंट लेंगे पहले, तो इसको अच्छे से फेंटना है। इसमें ना आपको सोडा डालने की ज़रूरत है ना ही कुछ डालने की ज़रूरत है। अगर आप अच्छे से फेंटेंगे तो ऐसे ही आपका एकदम फ्लफी बन जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ बैटर तैयार कर लिया। अब इसको रख देते हैं दस मिनट के लिए ढककर, थोड़ा ढक्कन लगा कर रख देंगे हम साइड, तो ये और अच्छे से सेट हो जाएगा। तो रख देते हैं तब तक हम इसको साइड और और चीज़ें तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए आधा पानी बच गया, इसका मतलब आधा ही यूज़ हुआ था। तो अब यहाँ मैं ले लूँगी इसमें ऐड करने के लिए प्याज, टमाटर और एक शिमला मिर्च। तो यहाँ सभी को मैं चॉप कर लूँगी। तो प्याज को सबसे पहले मैं यहाँ चॉप कर लेती हूँ। अगर आप इस तरह से नाश्ता बनाते हैं तो यकीन मानिए सभी को बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको इसका full video मेरा अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे channel को। और ऐसे ही आगे अच्छी अच्छी वीडियोस देखते रहिए। यहाँ भी मैंने सभी को टमाटर को भी अच्छे से महीन चॉप कर लिया है। इस तरह से देखिए सभी को मैंने यहाँ चॉप कर लिया है। तो आप वीडियो मैंने ये बढ़ा दिया है क्योंकि सभी को पता है प्याज टमाटर कैसे चॉप्ड होता है, फिर भी मैंने कहा दिखा देते हैं। तो आप मन चाही सब्जियां जो आपको लगता है कि बच्चे नहीं खाते, आजकल वेजेस वगैरह बच्चे बहुत कम खाना पसंद करते हैं, तो इस तरह से अगर आप बना के बच्चों को लंच में देंगे तो आप यकीन मानिए बच्चे सारा लंच फिनिश करके लाएंगे और आपको भी खुशी मिलेगी, चलो बच्चों ने वेजेस खाई, किसी कारण तो बच्चों ने वेजेस खाई, नहीं तो बच्चे आजकल तो सब्जी ओ, मेरी बेटी तो मतलब मम्मी ये क्या है, ये क्या है करके ऐसा बोल देती है। तो मैं इस तरह से अगर उसको बना के देती हूँ, वो चट करके जाती है और बोलती है, वाह पिज़्ज़ा। उसको अभी वो थोड़ी छोटी है तो उसको उतना नहीं समझ में आता है, लेकिन वो भी कभी कभी समझ जाती है, मम्मी ये पिज़्ज़ा नहीं है। <laughs> तो देखिए बातों बातों में ये भी अच्छे से सेट हो गया है, इसको भी मैंने तो एक बार चला दिया है। तो चलिए बनाते हैं एकदम मिनटों में बनने वाला नाश्ता। तो यहाँ देखिए इसमें मैं मिला दूँगी, आपको अगर प्लेन बनाना है तो आप प्लेन बनाइए। इसमें मैंने, मैं थोड़ा डालूँगी इसमें नमक, काली मिर्ची और थोड़ा सा डालूँगी मैगी मसाला, इससे स्वाद और अच्छा आ जाएगा। बस इसी तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा प्लेन में प्लेन दिखता है, मतलब हम ही लोग को पसंद नहीं आता है तो बच्चों को कैसे पसंद आएगा, तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ा मसाला मिला दिया है। तो बस ये रेडी हो गया है। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ मैंने एक पैन रखा है, गैस को ऑन करके अच्छे से ये गर्म हो गया है। इसमें लगा दिया है मैंने थोड़ा सा देसी घी, आप बटर ऑयल कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं। बस इसमें मैं ये एक चम्मच में डाल दूँगी भर के और इसको थोड़ा गोल शेप दे दूँगी। और अगर आप ये चटनी वगैरह के साथ खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। अगर आप चाय के साथ भी नॉर्मली खाएंगे तो उसमें भी बहुत मज़ा आएगा, क्योंकि इसमें मैंने ऑलरेडी मसाले वगैरह डाल सक रखे हैं। तो आप प्लेन भी खाएंगे तो प्लेन भी बहुत आपको अच्छा लगेगा। तो बस इसको हम ढक्कन से ढक देंगे थोड़ा। ढक्कन से क्या होगा, लगाने से थोड़ी एयर बनेगी और अब इसमें बबल्स आएंगे, थोड़ा सॉफ्ट बनेगा, इसलिए ढक्कन लगाकर जल्दी ये पक भी जाता है। तो देखिए ये नीचे से अच्छे से पक गया, हम इसको पलट देंगे। यहाँ मैंने ये प्लेन बनाया है, तो आप ऐसे ही वीडियोस आगे देखते रहिए। तो देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना। फिर से हम ढक्कन लगा देंगे पाँच मिनट के लिए, तो ये अच्छे से जल्दी से बन जाता है। तो देखिए ये दोनों तरफ अच्छे से सिक गया, हम इसको निकाल लेंगे। तो देखिए कितना सॉफ्ट हो रहा है, ये बीच में से टूटने को तैयार है। तो चलिए बनाते हैं। ये है प्लेन, और फिर से मैंने इसमें घी लगाया और ये बैटर को डाल दिया है। इसको थोड़ा गोल शेप दे देते हैं। अब थोड़ा सा ऑयल इसको मतलब ब्रश से कर देते हैं। तो बस देखिए इसमें मैंने डाला है क्या प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर। इस तरह से इसको फैला देंगे। आप पनीर भी यूज़ कर सकते हैं, कॉर्न भी यूज़ कर सकते हैं और वेजेस वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा चाट मसाला, तो खाने में बच्चों को भी बहुत मज़ा आएगा।
अब हम इसको यहाँ पलट देंगे और थोड़ा पाँच मिनट के लिए फिर से ढक्कन लगा देंगे।
स्पाइसेस वगैरह, मसाले वगैरह और डालना चाहते हैं तो उसमें वो भी ऐड कर सकते हैं। ये मैं बच्चे के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा ऐड कुछ नहीं किया है। और देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना। तो बस इसी तरह से बनाइए और खाइए आप। बस देखिए कितना सॉफ्ट हो रहा है, फ़ोटो में ही मतलब देखने में कितना सॉफ्ट दिख रहा है और सच में ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो रहा था। तो इस तरह से बनाइए और खाइए। यहाँ सॉस के साथ, चटनी के साथ, किसी के साथ भी इसको सर्व कीजिए। और आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और आप भी इंजॉय कीजिए। Thank you for watching. Enjoy.